अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी ज़बरदस्त हाजिर मसालों से, मसाले तो क्या बहुत कम ही सॉसेस डले हैं, chinese chicken pulao बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। अच्छा, अगर आप कम मसाले वाली बिरयानी खाते हैं तो आप इसे बिरयानी भी कह सकते हैं, chinese briyani. तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से extra ordinary Chinese chicken pulao बनाते हैं। ये 300 ग्राम चिकन बोनलेस है, चर्बी निकाल ली थी और मैंने छोटे-छोटे पीस कर लिए हैं। इसे 2-3 पानी से धो लीजिए और छन्नी के ऊपर 10-15 मिनट के लिए साइड पर रख दीजिए। जब नितर जाए तो एक प्याले में डाल दीजिए, उसमें डाल दीजिए 1/4 छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, 1 छोटा चाय का चम्मच सोया सॉस, 1 छोटा चाय का चम्मच ग्रीन चिली सॉस, आप चाहें तो रेड चिली सॉस भी डाल सकते हैं, और 1 टेबलस्पून भरकर कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्नस्टार्च डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मैरिनेट करने ढककर इसे 15-20 मिनट के लिए फ्रिज में रख दीजिए। 15-20 मिनट के बाद एक फ्राई पैन के अंदर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए। तब तेल गर्म हो जाए तो हमने जो साइड पर चिकन रखी है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर सारी डाल दीजिए और इसे मीडियम आंच कर दीजिए चूल्हे को, और मीडियम आंच पर इसे 1 मिनट तक पकने दीजिए। जब 1 मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और उलट पलट करते हुए तकरीबन 8 से 9 मिनट तक पका लीजिए। आप चाहें तो स्लो या स्लो से मीडियम के दरमियान भी रख सकते हैं, बट तकरीबन 8 से 9 मिनट तक इसे पका लीजिए। बाय दैट टाइम के अंदर चिकन भी गल जाएगी और जो भी अगर उसका पानी वगैरह निकलना होगा वो भी सारा निकल के सूख जाएगा। 7-8 मिनट हो चुके हैं और तकरीबन आप देख सकते हैं बढ़िया सा ग्लेज आ गया है चिकन के ऊपर, और चिकन के पीसेस छोटे थे तो वो गल चुकी है। तो चूल्हे को मैं कर देती हूँ बंद। आप चाहें तो आपका फ्राई पैन थोड़ा डीप हो और उसी में ही आप बघारने चाह रहे हो पुलाव को तो आप वही ले लीजिए, चिकन को निकाल दीजिएगा, बट मैं एक अलग सेपरेट पतीली ले रही हूँ। पतीली में तेल डाल दीजिए और उसके अंदर डाल दीजिए, जब गर्म हो जाए तो 3 छोटे चाय के चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, 1 छोटे चाय का चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक, और मैं यहाँ एक लेस स्पाइसी यानी कि कम तीखी वाली मिर्ची को बारीक काट कर डाल रही हूँ। मैंने एक डाल रही हूँ, आप चाहें तो आपके स्वाद अनुसार स्पाइस डाल सकते हैं। अब ज़्यादा स्पाइसी हो तो आप देख लीजिएगा हरी मिर्चियाँ। अब इसे फ्राई कर लीजिए बार-बार चलाते हुए 1-1.5 मिनट तक फास्ट आंच पर। लहसुन फ्राई हो जाए तो यहाँ पर 3-4 स्प्रिंग ऑनियंस की जो प्याज होती है उसे मैंने छूंदा बारीक यानी कि काट के रखा था वो मैंने डाल दिया और उसे भी डालकर 1 मिनट तक मैं फ्राई कर लेती हूँ। अच्छा, आपके पास वो प्याज ना हो, स्प्रिंग ऑनियंस ना हो और उसके ऊपर की प्याज ना हो तो आप एक मीडियम साइज़ की प्याज को छुंदा यानी कि बारीक काट कर डाल दीजिएगा और 1-2 मिनट के लिए फ्राई कर लीजिएगा।
जब प्याज फ्राई होके एक दो मिनट हो जाए तो यहाँ पर मैं दो गाजरों को लंबे लंबे काट कर पतले पतले काट कर मैंने ये डाल दिए हैं। इसे मिक्स कर लीजिए और चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए। अच्छा, दो मीडियम साइज़ के गाजर थे, आप आपके हिसाब से आप बारीक भी काट सकते हैं गाजरों को अगर आपको ऐसा लंबा नहीं काटना है तो। और इसके साथ साथ मैं ले रही हूँ एक छोटा सा पत्ता गोभी यानी कि कैबेज था, इसे काट कर ये भी डाल दीजिए। चूल्हा मीडियम है और इसे भी डालकर एक मिनट तक फ्राई कर लीजिए। हमें पत्ता गोभी ज़्यादा फ्राई नहीं करनी है, नहीं तो बहुत ज़्यादा पानी छोड़ेगी और एकदम नम हो जाएगी, वैसी नहीं चाहिए, थोड़ी सी फ्रेश दिखने वाली और थोड़ी सी ऐसी कच्ची पक्की टाइप ही होनी चाहिए। अब बस एक मिनट हो चुका है तो यहाँ पर मैंने तीनों टाइप के शिमला मिर्च को लंबा लंबा काट कर डाल दिया। अब आप आपके हिसाब से उसे भी बारीक काट कर डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं सब्जियां। अब मैंने सारी आधी आधी ली थी क्योंकि बड़े बड़े थे ये तीनों टाइप की कलर की शिमला मिर्च, आप आपके स्वाद अनुसार ले सकते हैं। एक बार चला लीजिए, चलाने के बाद वो जो चिकन साइड पर रखी है वो सारी डाल दीजिए। तेल भी जो है वो भी सारा थोड़ा जो भी लगा हो वो सारा डाल दीजिए। इसे चला लीजिए एक बार। शिमला मिर्चों को आधे मिनट के लिए ही फ्राई कीजिए, उसके बाद डाल दीजिए सॉसेस। ये डेढ़ टेबलस्पून सोया सॉस है, अगर लाइट सोया सॉस हो तो ज़्यादा बेटर है। अब ये दो टेबलस्पून विनेगर है, दो छोटी चाय की चम्मच दरदरा पीसा हुआ काली मिर्चों का पाउडर है। और यहाँ पर मेरे पास ना ऑयस्टर सॉस घर में रखा था क्योंकि मैंने कोई रेसिपी बनाई थी उसमें इस्तेमाल हुआ है, तो यहाँ पर मैंने दो छोटे चाय के चम्मच डाल दिए, बट आप वो स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने एक छोटा चाय का चम्मच रेड चिली सॉस और एक छोटा चाय का चम्मच ग्रीन चिली सॉस डाला है। अगर आपके पास दोनों में से एक हो तो आप दो छोटे चाय के चम्मच दोनों भी एक ही कलर की डाल दीजिएगा, बट मैंने दोनों डाली क्योंकि दोनों के फ्लेवर्स थोड़े अलग होते हैं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए इनको। मिक्स हो जाए तो आधे मिनट तक ये जो सारे सॉसेस हैं इनके साथ मीडियम आंच पर पकने दीजिए हमारी सारी सब्जियों को, तो थोड़ा सा उनके फ्लेवर्स भी आएंगे ना। अब जब आधा मिनट हो जाए, आधा एक मिनट, तो चूल्हा मीडियम पर ही था, हाँ, मैंने नमक बिल्कुल भी नहीं डाला, आप चाहें तो डाल सकते हैं। हाँ, अब इनमें से मैं थोड़ी सी सब्जी निकाल लेती हूँ पूरी, ये आप देख सकते हैं, और थोड़ी नीचे रहने देती हूँ। चूल्हा मैंने अभी इस समय स्लो कर दिया है। अब साइड पर मैंने यहाँ चावल लिए थे, तकरीबन दो कप बॉईल करे हुए चावल है, पूरी तरीके से बॉईल करे हुए ये हैं। इसमें से थोड़े से चावल मैंने नीचे फैला कर डाल दिए हैं। सब्जी सबसे पहले नीचे पतीली में फैलाई, उसके बाद चावल फैलाए, फिर से मैं थोड़ी सी सब्जी ऊपर डाल रही हूँ फैलाकर, फिर से थोड़े से चावल डाल दीजिए और फिर से थोड़ी सी सब्जी डाल दीजिए। आप चाहें तो बीच बीच में थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियंस की पत्ती यानी कि हरे प्याज की पत्ती भी डाल सकते हैं मेरी तरह। अब इसे जब आप डाल दें थोड़ी सी मैं ऊपर से स्प्रिंग ऑनियंस की पत्ती यानी कि हरी प्याज की पत्ती और डाल रही हूँ और इसे ढक कर स्लो आंच पर तकरीबन 15-16 मिनट तक दम पर पकने दीजिए। मेरी पतीली अच्छी थोड़ी सी मोटी है तो मैंने नीचे तवा नहीं रखा है, आप चाहें तो तवा रख सकते हैं और ऊपर कुछ वजन रख दीजिएगा। अब 15 मिनट 16 मिनट हो जाए तो देख सकते हैं आप 15-16 मिनट के बाद क्या बढ़िया सी भाप फूटी है, आप देख सकते हैं। तो चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे ढक कर फिर से वजन रखकर इसे तकरीबन 15 मिनट एज इट इज़ रहने दीजिए। चूल्हा चालू नहीं है, हाँ। तो क्या होगा, हम जब उसी समय उसे खोल कर निकालते हैं ना तो जो चावल है वो सारे टूटने लगते हैं। बस जब 15 मिनट के बाद आप जब चूल्हा बंद रखते हो और उसके बाद उसे चलाकर मिक्स करके फिर सर्व करते हो तो चावल टूटते नहीं है। तो आप देख सकते हैं क्या बढ़िया से बनी है हमारी chinese chicken pulao. अब थोड़ा सा इस तरीके से मिक्स कर लीजिए। आप चाहें तो इसे बिरयानी भी कह सकते हैं, chicken chinese biryani मज़ेदार सी। हमारी बढ़िया सी chinese chicken pulao को एक सर्विंग डिश में निकालें और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। आप चाहें तो schezwan chutney के साथ सर्व कीजिए। वैसे schezwan chutney की रेसिपी मैंने मेरे चैनल पर बनाकर अपलोड की है, लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है। इस रेसिपी में स्पाइस मैंने कम डाला है, आप चिली सॉस अपने स्वाद अनुसार ज़्यादा डाल सकते हैं। आप जो हरी मिर्चियाँ हैं वो भी ज़्यादा डाल सकते हैं और काली मिर्चियों का पाउडर भी ज़्यादा डाल सकते हैं। ऑयस्टर सॉस ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। सब्जियों को काटने का तरीका आपका अलग हो तो आप वैसा भी काट कर डाल सकते हैं। सब्जियाँ कम या ज़्यादा आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दीजिए इस वाले वीडियो को। उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर रेसिपी बनाए तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। तो हाँ, बस फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।